Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे distribution of temperature के बारे में। distribution of temperature जो है टॉपिक, इसे कनेक्ट करो पहले। सोलर रेडिएशंस पढ़ चुके हैं, heat balance पढ़ चुके हैं, Temperature जो है तो Temperature में हमने आपको पिछले वीडियो में यह बताया कि Temperature क्या है and what are the various factors which influences temperature. तो इतनी कहानी हम पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं, समझ चुके हैं। Moving on to the next, अब क्या देखो, Temperature वर्ल्ड वाइड एक जैसा नहीं रहता, आपको पता है, ठीक है। आपको क्या पता है, जनरल हमें यह पता है कि हाँ इक्वेटर पे Temperature ज्यादा है, as we move towards the pole the temperature will decrease, ठीक है, that's it. इतनी कहानी हमें इन जनरल पता है। लेकिन अब क्लास 11th में आए तो कुछ नई चीजें भी जान के जाओ, ये तो हमने सिक्स सेवंथ में पढ़ लिया था। डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से है वर्ल्ड में Temperature का वो समझते हैं। एयर मासेस जो है वो Temperature इन्फ्लुएंस करती है, तो एयर मासेस कहाँ ठंडी होगी, कहाँ गर्म होगी, वहाँ ज्यादा Temperature, वहाँ कम Temperature, उस तरह से होगी, ठीक है। तो वही सारी चीजें बताते हैं आपको। देखो, how to study the distribution of temperature, पहला सवाल कि Temperature को पढ़ा कैसा जाए, तो Temperature को स्टडी कैसे किया जाए, कैसे देखा जाए कि कहाँ Temperature ज्यादा है कहाँ कम है। तो हम वो करते हैं, the temperature distribution is generally shown on the map with the help of isotherms. हम वो पढ़ते हैं, समझते हैं आइसोथर्म्स की मदद से। आइसोथर्म्स क्या होता है, देखो इस टॉपिक में एक दो कंसेप्ट है, बाकी फैक्ट्स हैं, डेटा में नहीं घुसेंगे हम, मैं आपको कंसेप्ट्स बताता हूं। तो आइसोथर्म्स क्या होती है, आइसोथर्म्स मैप पे लाइन प्रोजेक्ट की जाती है, जिन लाइंस की मदद से हमें यह पता लगता है कि कहां कितना Temperature है। तो हम ऐसा कह सकते हैं isotherms are the line showing the temperature, जैसे लिया ना 20 डिग्री सेल्सियस, तो अब ये जो लाइन होगी, ठीक है, तो ये जो आइसोथर्म होगा, this will explain that the region from where this isotherm is passing is having 20 degree Celsius temperature, ठीक है। तो जहां से एक आइसोथर्म निकल रहा होता है वहां पे वो Temperature होता है। तो आइसोथर्म्स क्या है, आइसोथर्म्स को जैसे समझें तो line joining places having equal temperature. Is that clear? Distribution of temperature पढ़ना है, कैसे पढ़ोगे? आइसोथर्म आपकी बहुत मदद करता है। आइसोथर्म क्या है, इमेजिनरी लाइंस होती है जो इमेजिन की जाती है, मतलब इमेजिन क्या की जाती है, इमेजिनरी ड्रॉन होती है। बाकी वहां पे कैरेक्टरिस्टिक आपको क्या देखने को मिलेगा कि जहां से आइसोथर्म निकल रहे हैं वहां पे इक्वल Temperature होगा, ठीक है, वहां पे इक्वल Temperature होगा। The global distribution of temperature can well be understood by studying the temperature distribution in January and July. तो Temperature डिस्ट्रीब्यूशन को हम दो टाइम पीरियड में देखते हैं, जनवरी और जुलाई। अब ये क्या है, तो जनवरी और जुलाई जो है, तो आप इसे जैसे अगर समझोगे तो इस समय पे क्या होता है, जनवरी में जो सोलर इंसुलेशन होती है डायरेक्ट, ठीक है, डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन कहां पे होती है, तो डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन जो होती है वो होती है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे, तो ये विंटर सोलिस्टिस हो गया। और यहाँ पे जनवरी विंटर सोलिस्टिस हो गया, और जुलाई में अगर हम बात करेंगे तो समर सोलिस्टिस होता है, जब डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन कहाँ होती है, tropic of, tropic of Cancer पे होती है। फाइन, आगे बढ़ते हैं। तो अब अगली कहानी क्या है हमारी, जैसे अगर हम बात करें कि डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से आपको देखने को मिलता है, तो वो डिस्ट्रीब्यूशन को समझना है ना, तो उस डिस्ट्रीब्यूशन को समझने के लिए पहले आपको वर्ल्ड मैप को समझना होगा। वर्ल्ड मैप को जब आप देखोगे तो ये इक्वेटर है, इक्वेटर के ऊपर वर्ल्ड और इक्वेटर के नीचे जो वर्ल्ड है, मतलब नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर, उसमें एक कैरेक्टरिस्टिक क्या देखने को मिलता है नॉर्मल, वो ऑब्जर्व कर लो क्योंकि उस पर बहुत बहुत कुछ डिपेंड करता है। नदर्न हेमिस्फीयर में लैंडमास ज्यादा है, सदर्न हेमिस्फीयर में ओशियन जो है ज्यादा है। ठीक, चलो, तो in general the effect of latitude on temperature is well pronounced on the map as the isotherms are generally parallel to latitude. तो नॉर्मली जो हम अभी तक पढ़ते हैं क्या है कि लैटिट्यूड जो है, लोअर लैटिट्यूड पे Temperature ज्यादा है and as we move up to the higher latitudes temperature कम होगा। ठीक है, तो आइसोथर्म भी कुछ उसी तरह से दर्शाते हैं कि जो आइसोथर्म लोअर लैटिट्यूड पे रहेंगे, जो आइसोथर्म जैसे यहाँ लोअर लैटिट्यूड पे जो पैरेलल है वो गर्म रहेगा, और जैसे जैसे आप हायर एल्टीट्यूड पे, लैटिट्यूड पे जाओगे और जो आइसोथर्म हायर लैटिट्यूड पे रहेंगे वो ज्यादा Temperature को दर्शा, कम Temperature को दर्शा रहे होंगे। ठीक है, तो generally isotherms are parallel to the equator, parallel to the equator और we can say parallel to the latitudes, ये ज्यादा सही रहेगा, लैटिट्यूड के पैरेलल होते हैं। लेकिन उसमें आपको एक पैटर्न चेंज होते हुए दिखेगा अलग अलग टाइम पीरियड में। आई ना कहानी समझ में? तो आइसोथर्म क्या है एक बार फिर से रिकॉल करवा देते हैं। आइसोथर्म जो इमेजिनरी लाइंस होती है जो हमें क्या बताती है, which are joining the places with equal temperature. अब आइसोथर्म की हम बात करते हैं तो जनरली क्या होता है, लैटिट्यूड के पैरेलल रहेंगे, वो इक्वल Temperature को दर्शाते हैं। और वो Temperature की कहानी सीधी सी है कि एज you move up, ठीक है, जैसे जैसे अपवर्ड मूव करते चले जाओगे Temperature बढ़ता, Temperature घटता चले जाएगा, और आइसोथर्म उसी चीज को दर्शाते जाते हैं कि ऊपर जो आइसोथर्म होंगे, ठीक है, ऊपर जो आइसोथर्म होंगे, अभी बेंड क्यों क्या है बताऊंगा मैं, वो आ, कम Temperature को दर्शाएंगे, और नीचे के जो आइसोथर्म होंगे, इक्वेटर के पास के जो आइसोथर्म होंगे वो ज्यादा Temperature को दर्शाएंगे। ठीक है, कारण, कारण सीधा सा है कि लोअर लैटिट्यूड जो रहते हैं वहां पे ज्यादा सोलर इंसुलेशन, वहां पे Temperature ज्यादा। ठीक, तो अब लेकिन हमें यहां पे क्या देखने को मिलता है, जो जनरल ट्रेंड मैंने बताया कि लोअर लैटिट्यूड्स पे ज्यादा Temperature और हायर लैटिट्यूड्स पे Temperature कम होता है, ये जनरल ट्रेंड है। लेकिन इस जनरल ट्रेंड में आपको एक डेविएशन देखने को मिलता है, ये डेविएशन देखने को मिलता है। देखो, ठीक, क्या डेविएशन की, ये जीरो डिग्री सेल्सियस जहां पे Temperature रहेगा, तो ये आइसोथर्म, ये पूरा का पूरा जो आइसोथर्म दिख रही है, जो पूरी लाइन दिख रही है ना, ये जीरो डिग्री सेल्सियस जहां Temperature है उस जगह को दर्शा रही है। लेकिन आप क्या देखोगे कि कहीं कहीं पे ये मिडिल लैटिट्यूड्स में जीरो डिग्री सेल्सियस दिखा रहा है, और फिर एकदम से क्या होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस वो हायर लैटिट्यूड्स में भी जीरो डिग्री सेल्सियस दिखा रहा है। तो यहां का लैटिट्यूड और यहां के लैटिट्यूड में फर्क है, ठीक है, लेकिन डिग्री जो सेल्सियस में दिखा रहा है, जो Temperature दिखा रहा है, वो क्या दिखा रहा है, दोनों जगह जीरो दिखा रहा है। ऐसा क्यों? मतलब जनरल क्या है, जनरल हम बात करें तो जनरल पैटर्न ये होना चाहिए कि हाँ ये लैटिट्यूड पे एक Temperature होना चाहिए। हम अभी तक इतना पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक डेविएशन देखने को मिल रहा है। इस तरह से आपको चेंज देखने को मिल रहा है, अलग-अलग लैटिट्यूड पे सेम Temperature देखने को मिल रहा है। कारण क्या हो सकता है? कारण दिमाग लगाओ, अभी बताया मैंने थोड़ा सा कि बीच में क्या आ गई, वाटर बॉडी आ गई है, तो ये वाटर बॉडी इन्फ्लुएंस कर रही है। और वही चीज आपको यहां पे समझाता हूं। देखो तो the deviation from this general trend is more pronounced in January than in July, specially in northern hemisphere. अब यहां पे दो तीन चीज समझो, स्पेशली नदर्न हेमिस्फीयर जनवरी, ठीक है, और नदर्न हेमिस्फीयर में क्यों है, जनवरी में क्यों है। अब इस मैप पे आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी, थ्योरी में क्या लिखा है उसमें सिर मत लड़ाओ, कंफ्यूज हो जाओगे। क्या हो रहा है, आप जैसे देखोगे जनवरी की बात कर रहे हैं, जनवरी मतलब क्या है कि ऑस्ट्रेलिया में लोग क्या बना रहे हैं, विंटर्स बना रहे हैं, समर्स बना रहे हैं, ठीक है। सोलर इंसुलेशन जो है वो डायरेक्ट कहां होगी, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे होगी, विंटर सोलिस्टिस चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। ऊपर क्या होगा, ऊपर होंगे भीषण विंटर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, बहुत भयंकर सर्दी है। अब सर्दी है तो नॉर्मली क्या होने वाला है, सर्दी आपको तो पता है कि सोलर इंसुलेशन कम है तो Temperature कम ही रहेगा, तो नदर्न हेमिस्फीयर में Temperature कम रहेगा। तो इसीलिए आप जैसे देख रहे हो कि ऊपर के जो आइसोथर्म्स है ना, ऊपर के आइसोथर्म्स तो माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस तक चले गए। जीरो डिग्री जो आपको देखने को मिल रहा है तो मैक्सिको वगैरह के पास में यहाँ पे आपको जीरो डिग्री देखने को मिल रहा है। लेकिन यही जीरो डिग्री विंटर्स में ऊपर की तरफ, मतलब नदर्न हेमिस्फीयर में और नदर्न हेमिस्फीयर के भी नॉर्थ पार्ट में आपको जीरो डिग्री सेल्सियस देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये डेविएशन क्यों देखने को मिल रहा है, तो वो डेविएशन पहले कहां देखने को मिल रहा है आप देखोगे तो नदर्न हेमिस्फीयर के वाटर बॉडी वाले रीजन पे, ठीक है, नदर्न हेमिस्फीयर के वाटर बॉडी वाले रीजन पे आपको डेविएशन देखने को मिल रहा है। ये क्या दर्शाता है, देखो कि आप जब नदर्न हेमिस्फीयर सदर्न हेमिस्फीयर को देखते हो ना, तो नदर्न हेमिस्फीयर में क्या है, लैंडमास जो है, ठीक है, ये भी पूरा जमीन है, ये भी पूरी जमीन है, तो लैंडमास ज्यादा है, वाटर बॉडी कम है। अब जितनी वाटर बॉडी है ना, तो लैंड और वाटर की आपको कैरेक्टरिस्टिक पता है कि जमीन जल्दी गर्म होती है, जल्दी ही ठंडी होती है। तो यहां पे क्या हो रहा है कि जमीन जो है ठंडी जल्दी हो गई, क्यों? क्योंकि अभी विंटर्स चल रहे हैं ना, सोलर इंसुलेशन कहां पे है, सोलर इंसुलेशन सदर्न हेमिस्फीयर में, तो नदर्न हेमिस्फीयर में जमीन ठंडी है। जमीन ठंडी इसलिए जैसे आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ जीरो डिग्री सेल्सियस है और ऊपर वाले जो आइसोथर्म्स है, ऊपर वाले जो लैटिट्यूड्स है, वहां तो और माइनस में Temperature हो गया। लेकिन इन्हीं लैटिट्यूड्स मतलब इन्हीं आइसोथर्म के पैरेलल में अगर आप देखोगे ना, तो आपको कम, अ, मतलब कह सकते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस मिल रहा है, मतलब क्या है, जीरो और माइनस ट्वेंटी फाइव को अगर कंपेयर करोगे तो जीरो तो फिर भी गर्म हुआ, ठीक है। तो यहां पे आपको वाटर बॉडी पे गर्मी क्यों देखने को मिल रही है, वाटर बॉडी वाला आइसोथर्म जो है वो आपको हायर लैटिट्यूड्स में क्यों देखने को मिल रहा है, क्योंकि पानी और जमीन की कैरेक्टरिस्टिक ध्यान रखना है कि जमीन ठंडी हो गई लेकिन पानी अभी ठंडा नहीं हुआ है। और साथ ही साथ में क्या है, यहाँ पे करंट्स चल रहे हैं। करंट्स कौन से, तो ऐसे छू के लगने वाले करंट नहीं, जैसे आप देखोगे तो यहाँ पे ड्रिफ्ट जा रही है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, ठीक है। तो ये सारी ड्रिफ्ट वगैरह जो है तो वो इक्वेटर का गर्म पानी ऊपर ले जा रही है, तो इस कारण से वहां का Temperature, वहां पे जो एयर मासेज है वो क्या रहेंगी, वो रिलेटिवली वार्म रहेगी compare to the land area, ठीक है, लैंड एरिया से ज्यादा गर्म रहेगी। इसीलिए आइसोथर्म में आपको क्या देखने को मिल रहा है, नॉर्थवर्ड बेंड देखने को मिलता है जनवरी में और नदर्न हेमिस्फीयर में, क्योंकि नदर्न हेमिस्फीयर में आपको क्या है, लैंड और सी के बीच में आपको एक तरह से कॉन्टिनेंटलिटी देखने को मिल रही है, ठीक है। और वहीं पे आप जैसे देखोगे तो लैंड पार्ट पे साउथवर्ड बेंड देखने को मिलता है, ये लैंड पार्ट में यही आइसोथर्म लैंड पार्ट पे साउथवर्ड बेंड देखने को मिल रहा है ना, जैसे आप ये क्या है, माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस का जो आइसोथर्म है, तो ये माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव ओशियन वाले रीजन पे तो बहुत पोल पे है, ठीक है, पूरा का पूरा आप देखोगे नॉर्थ पोल पे है माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव, लेकिन वही माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव आपको गोबी डेजर्ट वाले रीजन में मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि लैंड जो है वो इंटेंसली क्या हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, क्योंकि उसकी कैरेक्टरिस्टिक है जल्दी गर्म होना जल्दी ठंडा होना, ठीक है। तो पॉइंट्स क्या ध्यान रखना है, आइसोथर्म क्या है, आइसोथर्म के बाद में आपको आइसोथर्म की जो पोजीशन है वो नॉर्थ हेमिस्फीयर में साउथ हेमिस्फीयर में कैसी रहती है, और टाइम को ध्यान रखना। तो जनवरी में तो मेनली क्या रहता है, देखो अगर आप साउथ हेमिस्फीयर में आइसोथर्म की पोजीशन देखोगे ना तो लगभग लगभग सेम है, बस कहीं कहीं ओशियन में क्या है नॉर्थवर्ड आपको बेंड देखने को मिलेंगे, बाकी दे आर पैरेलल, ठीक है, they are parallel, no such deviation is seen which we are seeing in northern hemisphere. लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर में आपको पैरेललिटी देखने को मिलेगी, नदर्न हेमिस्फीयर में आपको डेविएशन देखने को मिल रहे हैं। कारण, कारण लैंड और सी का कंपोजिशन जो है, कॉन्टिनेंटलिटी एक मेजर कारण बन जाती है यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़े तो इन जनवरी, ये तो जनवरी की बात करें थे हम, जनवरी the isotherms deviate to north over the ocean and to the south over the continent. This can be seen in North Atlantic Ocean. तो नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में आप पूरा देख रहे हो यहाँ पे, ठीक। रीजंस क्या है? रीजंस है the presence of warm ocean current. यहाँ पे क्या है, वार्म ओशियन, जो आपको मैंने समझाया, वार्म ओशियन करंट पहुंच जाते हैं तो वो Temperature को इन्फ्लुएंस कर देते हैं, लैंड ठंडा हो जाता है लेकिन वो वार्म ओशियन करंट जो है पानी को गर्म रखते हैं, इस कारण से वहां का जो आइसोथर्म्स होंगे, वहां के जो Temperature होंगे वो रिलेटिवली क्या होंगे, पैरेलल लैटिट्यूड जो होगा उसके, ठीक है, उसका जो लैटिट्यूड होने वाला है रीजनल लैटिट्यूड, उससे ज्यादा रहेगा ओशियन बॉडी का, ठीक है। तो presence of warm ocean current, Gulf Stream and North Atlantic drift make the North Atlantic Ocean warmer and isotherms bend towards north. तो आइसोथर्म इसलिए क्या होता है, नॉर्थ के टुवर्ड्स ऐसे बेंड होते हुए आपको दिख रहे हैं, ठीक है। Over the land temperature decreases sharply and the isotherms bend towards south in Europe, ठीक है। और वहीं आप लैंड पे देखोगे तो लैंड पे क्या आइसोथर्म साउथ के टुवर्ड्स बेंड कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि लैंड पे Temperature क्या होता है, शार्पली गिर जाता है। लैंड की कैरेक्टरिस्टिक है कि इस समय पे सोलर इंसुलेशन जब सदर्न हेमिस्फीयर में तो नॉर्थ में ठंडा होना तय है, यूरोप में इसीलिए क्या रहते हैं, विंटर्स रहते हैं लैंड पार्ट पे। अब ऐसा नहीं कि ओशियन वाले पार्ट पे समर्स है, लेकिन वहां का जो Temperature होगा, वहां के जो आइसोथर्म होंगे वो अलग Temperature दर्शा रहे होंगे, ठीक। The effect of ocean is well pronounced in southern hemisphere, ठीक है। There is isotherms, there the isotherms are more or less parallel to the latitudes and the variation in temperature is more gradual than in northern hemisphere, ठीक है। तो जनवरी की अगर हम बात करें तो जनवरी में आइसोथर्म जो है यहाँ पे क्या रहने वाले, पैरेलल ही रहने वाले, यहाँ पे उतनी वेरिएशन नहीं होगी जितनी नॉर्थ में हो रही है। और कारण, कारण ये कि यहाँ पे मेजर पार्ट जो है पानी का ही है पूरा, तो सोलर इंसुलेशन यहाँ है तो जमीन और पानी सब एक साथ गर्म हो रहे होंगे, इस कारण से यहाँ ज्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेंगे। आया ना समझ में रीजन क्या कि साउथ हेमिस्फीयर में आपको सदर्न हेमिस्फीयर में क्या देखने को मिल रहा है, सोलर इंसुलेशन एक तो डायरेक्ट है और यहाँ पूरा ओशियन है तो एक जैसा Temperature बना रहेगा, ठीक। गर्म हुए तो सब एक साथ गर्म हुए, ठंडे हुए तो सब एक साथ ठंडे हुए, वैसा।
क्लियर? फिर आगे अगर चलते हैं हम, तो ये तो हमारी कब की बात हो गई, जनवरी की। जुलाई का सीधा सा हिसाब किताब है, जुलाई में ज्यादा वेरिएशंस देखने को नहीं मिलते हैं। एट टाइम्स क्या होता है जुलाई में, बस ये जैसे अब जुलाई में क्या होगा कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन रहेगी, तो जो कह सकते हैं थर्मल आईटीसीजेड पढ़ा आपने नाइन्थ क्लास में, ठीक है, आईटीसीजेड अभी इसमें भी आगे पढ़ेंगे हम। उसके अलावा आपने वाली जो बुक है हमारी दूसरी वाली फिजिकल एनवायरनमेंट, उसमें भी पढ़ा है। तो आईटीसीजेड जो है, तो जो थर्मल इक्वेटर रहता है ना, जो गर्मी इक्वेटर पर रहती है, वैसी ठीक गर्मी कहां आ जाती है, इक्वेटर की जो गर्मी रहती है वो उठ के आ जाती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। तो यहाँ पे क्या बनता है, यहाँ पे जैसे देखोगे आइसोथर्म्स जो है, तो अब क्या हो जाता है ऊपर की तरफ नदर्न हेमिस्फीयर में हाई टेम्परेचर वाले आइसोथर्म्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है। ये जुलाई का केस बताया गया और जुलाई में उतनी ज्यादा वेरिएशन नहीं होगी। वेरिएशन बस कहां देखने को मिलेगी, कहीं कहीं साउथवर्ड बेंड होगा, ठीक है, साउथवर्ड बेंड होगा। अब साउथवर्ड बेंड क्यों हो रहा है पता है, क्योंकि जमीन इंटेंसली हीट अप हो गई है, तो जमीन इंटेंसली हीट अप होने के कारण यहां गर्मी है, लेकिन ओशियन जो अभी इंटेंसली हीट अप नहीं हुआ, तो इस कारण से वहां क्या है, साउथवर्ड बेंड देखने को मिलेगा। आइसोथर्म जो है तो नीचे वाले लेटीट्यूड पे उतनी गर्मी रहेगी जितनी ऊपर वाले लेटीट्यूड पे रहेगी, ऐसे। क्लियर? तो इस तरह से आइसोथर्म को आपको समझना है। In July the isotherm generally run parallel to the latitude. Equatorial ocean record warmer temperature more than 27 degree Celsius. तो इक्वेटोरियल जो ओशियंस होते हैं ना, वो कितना टेम्परेचर रिकॉर्ड कर रहे होते हैं इस समय पे, जैसे आप देखोगे तो 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 27 डिग्री सेल्सियस। तो इसी कारण से क्या देखने को मिलता है आपको कि नदर्न हेमिस्फीयर में समर्स आ जाते हैं जुलाई वाले टाइम पे। तो एक जैसा आपको क्या देखने को मिलेगा, एटमॉस्फेयर टेम्परेचर कंडीशंस देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर आगे क्या अगली कहानी, फिर आगे अगली कहानी ये है, तो over the land more than, मतलब ये टेम्परेचर फिगर्स बताए गए हैं। लैंड जो है तो 30 डिग्री सेल्सियस रहता है सब ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंट में, sub tropical of Asia along the 30 degree north latitude. तो 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड की अगर हम बात करें तो वहां पे आपको क्या टेम्परेचर देखने को मिल रहा है, ये 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड तो 30 डिग्री सेल्सियस हो गया, ठीक है, ये 30 डिग्री सेल्सियस, ये फिर सब ट्रॉपिकल रीजन में आपको आइसोथर्म देखने को मिल रहा है, तो ये 30 डिग्री ही रहेगा, फाइन। फिर अगर आप और बात करते हो आगे तो along the 40 degree north runs the isotherm of 10 degree Celsius. अब जैसे जैसे आप फिर लैटिट्यूड ऊपर उठाओगे ना, जैसे 40 डिग्री नॉर्थ बोल रहे हैं, तो फिर क्या होता चला जाएगा कि ठंड के कारण टेम्परेचर जो है, मतलब लैटिट्यूड के कारण टेम्परेचर जो है ठंडा होते चले जाएगा, ठीक है। तो along the 40 degree north runs the isotherm of 10 degree Celsius and along the 40 degree south, जैसा नॉर्थ में वैसा साउथ में, तो वहां आइसोथर्म्स फिर 10 डिग्री सेल्सियस के आ जाएंगे। क्लियर हुआ? So this was all about the distribution of temperature. हमारा जो पार्ट था वो solar radiation, heat balance, temperature तीनों कंप्लीट हो गए। टेम्परेचर में एक और इंटरेस्टिंग चीज है अभी, इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर, ठीक है। इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर एक अच्छा टॉपिक है। Next video में हम इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर को डिस्कस करने वाले हैं। आशा करते हैं यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.